Hello and welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान आपकी होस्ट और ntse social science के लिए आपकी दोस्त आज आपके लिए लेकर आई हूँ nationalism in various countries का जो पार्ट टू है, that is nationalism in India, उसके MCQs. तो I hope आपने nationalism in various countries का यूरोप वाला पार्ट अच्छे से खत्म कर लिया है, इंडिया वाले पार्ट का कंसेप्ट वीडियो देख लिया है। अब हम आ चुके हैं MCQs पे। तो बहुत अच्छे से सारी चीज़ें पढ़ते रहना है। एमसीक्यू सॉल्व करने के पहले I hope आप कंसेप्ट रिवाइज करके आते हो, उसके बाद में एमसीक्यू सॉल्व करते हो। ऐसा नहीं कि यहाँ एमसीक्यू देख रहे हो और मैम तो वैसे भी आ, सारे एमसीक्यू के साथ में कंसेप्ट तो बताते जाती है तो हमको पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। ऐसा मत करना, पहले पढ़ के आना फिर एमसीक्यू करना, ठीक है। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? The president of Indian National Congress at the time of partition of India was. जब इंडिया का पार्टिसिपेशन नहीं, इंडिया का पार्टीशन हुआ था, हम पाकिस्तान और इंडिया में बढ़ चुके थे, उस समय पे इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट जो थे वो कौन थे, ये हमको बताना है। ऑप्शन में दिया है सी राजागोपालाचारी, जेबी कृपलानी और जवाहरलाल नेहरू जी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी, ठीक है। तो ऑप्शन आप कैसे छांट सकते हो अगर आपको नहीं पता है तो? एक तो अगर पता हो तो सीधे टिक कर दो, या अगर नहीं पता है तो जवाहरलाल नेहरू जी जो है उनको तो अलग ही पोस्ट मिल चुका था, एकदम बढ़िया वाला, इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था तब। क्या बने थे जवाहरलाल नेहरू जी, कमेंट में बताना, पता होना चाहिए भाई, इतना तो पूरा पढ़ के आए हो तो ये तो आपको पता होना चाहिए। जवाहरलाल नेहरू जी का इंडिपेंडेंट, जब हम लोग इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था तो उनकी क्या पोस्ट थी ये बताइएगा कमेंट में, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू जी तो नहीं है, इतना बता दे रही हूँ हिंट, ठीक है। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जी, तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी का काम तो हमारा साइंस वाले स्ट्रीम में था, ठीक है। वो इंडियन नेशनल कांग्रेस में आ, हमने उनको मतलब ऐसा कुछ पोस्ट उनका दिखने को नहीं मिला था। सी राजागोपालचारी जी की बात करें तो ये गवर्नर ऑफ इंडिया थे फ्रॉम 1948 टू 1950 के अप्रॉक्स, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन में से नहीं है। बहुत सारी पोस्ट इनकी थी, हालांकि काफ़ी बहुत अच्छा काम इन्होंने किया था। He was also a writer. तो बाकी president of Indian National Congress तो ये नहीं रहे। बचे कौन? जेबी कृपलानी जी। जेबी कृपलानी जी थे भी, अगर आपको याद है तो डायरेक्टली याद कर लो, और इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, ऑप्शन को छांट भी सकते हो कि ये नहीं थे, ये नहीं थे, ये नहीं थे और ये बचे तो ये, ठीक है। तो जेबी कृपलानी जी जो है वो क्या थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे व्हेन वी गॉट इंडिपेंडेंस या फिर we got partitioned. Next question, the Indian National Army INA, INA came into existence in 1943 in कौन सी कंट्री में आईएनए का जो है वो एग्जिस्टेंस देखने को मिला था, कब, ईयर याद रखना, 1943 की बात की जा रही है। आईएनए किसकी थी? सुभाष चंद्र बोस जी की, ठीक है।
याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो आईएनए जो है वो सुभाष चंद्र बोस जी की थी। बोस साहब जो है वो आईएनए को क्या कर रहे थे, लीड कर रहे थे। उन्होंने बहुत ज़्यादा मदद की थी जापान में। बहुत सारी स्टोरी है इसकी, आई होप आपको पता हो, नहीं होगा तो फिर हम शॉर्ट वाली वीडियोस जैसे मैंने आपको बताया था, आ, इन, ये nationalism in india जब कवर किया था तो क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पे मैंने आपको बोला था कि बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं इंडिया को लेकर जो बहुत इंटरेस्टिंग है और बच्चों को पता होने चाहिए, तो वो चैप्टर में नहीं इंक्लूड हो पाते क्योंकि उनके ना आगे पीछे बहुत सारी कहानियाँ होती हैं, तो वो पूरी कहानी जैसे चलते हैं, ठीक है। तो वो ऐसे टॉपिक्स जो मुझे मिलते जाएंगे मैं वो शॉर्ट वीडियोज़ में आप लोगों के लिए लेके आऊँगी ताकि आपको भी क्या हो पता हो, ठीक है। तो अभी ये क्वेश्चन कह रहा है कि ये कहाँ पर एग्जिस्टेंस में आई थी 1943 में, तो इट वॉज इन सिंगापुर, ठीक है। कहाँ पर एग्जिस्टेंस में आई थी? सिंगापुर में, याद रखिएगा। Next question, consider the following events during India's freedom struggle. ये इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल के समय के क्या है सारे इवेंट्स है, है ना। चौरी चौरा आउटरीच, ठीक है, और क्या है मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, डांडी मार्च और मॉन्टेस्क्यू शेम्सफोर्ड फॉर्म शेम्सफोर्ड रिफॉर्म, ठीक है। वो एम ओम डी आ जाता है ना तो जुबान थोड़ी लड़खड़ा जाती है मेरी। तो ये वाले इवेंट जो है इनकी सीरीज हमको बतानी है, ठीक है, कि ये कब कब हुए थे। तो ये कब कब हुए थे आ, ये हमको सबसे पहले बताना है। Which one of the following is the correct chronological order of the events given below. क्या क्या हुआ था, किसके क्या क्या बाद में हुआ था, तो ये हमको क्या करना है इसके अंदर बताना है। तो देखो सबसे पहले जो है वो हुआ था मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म जो है आया था ही मॉर्ले और मिंटो जो है एक सेक्रेटरी स्टेट ऑफ इंडिया थे और एक जो है वो वॉइसरॉय थे। ये रिफॉर्म्स लेकर आए थे कुछ इंडिया के लिए। उसके बाद में आया था मॉन्टेस्क्यू शेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म रिफॉर्म और उसके बाद में क्या हुआ था, हमारा चौरी चौरा आउटरेज हुआ था। ये जो है ये क्या है, ये इवेंट्स है जो हमने इनको रोकने के लिए किए थे। ऐसे ऐसे रिफॉर्म्स ले लेके आते थे, उसके बाद में हम थक चुके थे और उसके बाद में हमने अपने मूवमेंट्स जो है वो दिखाना शुरू किए थे, ठीक है। तो चौरी चौरा आउटरीच तो हुआ था रॉलेट एक्ट के बाद में, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बाद में चौरी चौरा आउटरीच, और उसके बाद में फाइनली डांडी मार्च जो है वो हमने सिविल डिसोबीडियंस के टाइम पे देखा था। तो this is the I feel the chronological order, तो ये सही है two four one three, two four one three, ठीक है, याद रहेगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। Next question, the first venture of Gandhi in all India politics was the. सबसे पहला वेंचर गांधी जी का, सबसे पहले जब गांधी जी यहाँ आए थे 1915 में यहाँ पे आए थे गांधी जी, तो उन्होंने सबसे पहले क्या किया था? जब मैंने चैप्टर पढ़ा था तब मैंने आपको बताया था कि गांधी जब इंडिया में आए थे, गांधी जी जब इंडिया में आए थे तो उन्होंने सत्याग्रह का कंसेप्ट लाया था। उन्होंने बोला था कि यार तुम लोग गलत रास्ता पकड़ रहे हो, तुम लोग क्या करो, तुम लोग सही रास्ता पकड़ो। तुमको जब पॉलिटिकली और लीगली ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक्वायर किया है या तुमको इस तरीके से जो है वो पॉलिटिकल और लीगल डोमिनेशन उन्होंने यहाँ पे रखा है, तो फिर क्यों मार धाड़ वॉर करना हमको। जिस तरीके से उन्होंने काम चलाया दिमाग लगा के, तुम भी दिमाग लगा के काम चलाओ, है ना। ऐसा कंसेप्ट उन्होंने हमको दिया था कि सत्य की राह पे चलो और सामने वाले को सही जो है वो एक्सेप्ट करने में मजबूर मत करो, उसको इस चीज पे मजबूर करो कि वो फील करे कि नहीं यार मैंने गलत किया जो किया वो, ठीक है। तो ये सत्याग्रह का उनका कंसेप्ट था कि यदि आप इनजस्टिस के लिए लड़ रहे हो तो आपको नॉन वायलेंटली लड़ना चाहिए, ठीक है। जस्टिस के लिए अगर आप लड़ रहे हो और इनजस्टिस आपके ऊपर हो रहा है, ठीक है, right is against injustice, then you should fight in non violently, ठीक है। तो ये उनका कंसेप्ट था। और जब वो यहाँ पर आए थे तो ये आप क्यों कहानी बता रहे हो मैम, ये इसलिए बता रही हूँ बेटा क्योंकि आप आओ, गांधी जी आए तो आपको याद रहे कि वो क्या कंसेप्ट लेके आए थे। वो जब कंसेप्ट लेके आएंगे तो अपने आप आपको इसका आंसर मिल जाएगा। सत्याग्रह लेके आए थे तो सत्याग्रह में हमने सबसे पहला जो है वो पढ़ा था चंपारण, ठीक है, याद रहेगा। चंपारण में जो है वो उन्होंने क्या किया था, अपना मूवमेंट जो है वो बताया था सबसे पहले। अ, तो चंपारण जो है वो इसका राइट आंसर होगा। इंडिगो और इसकी कहानी आई होप आपको पता हो, नहीं पता हो तो फिर से कंसेप्ट वीडियो पे जाओ, देख के आना अच्छे से। मैं इसलिए नहीं बता रही हूँ, मैंने अब सोचा है कि मैं बताऊंगी लेकिन हिंट दे दे के मैं आपको बताऊंगी। आप लोग कंसेप्ट अच्छे से नहीं पढ़ के आते, फिर कंसेप्ट पढ़ के नहीं आते हो तो फिर आपको पूरा चैप्टर जो है वो गड़बड़ गड़बड़ में चलते रहता है। कंसेप्ट अच्छे से पढ़ के आओ, उसके बाद में एमसीक्यू करना। Question number 5, in 1918, but I hope आपने कंसेप्ट अच्छे से पढ़ लिए होंगे। मैं नेगेटिव क्यों रहूँ यार, आप लोग तो पढ़ते हो, अच्छे से वीडियोस देखते हो तो आपको पता होगा, ठीक है। इन 1918 गांधी जी ऑर्गेनाइज्ड सत्याग्रह। अच्छा ऐसा करो कि अगर आपको पता है ना तो ये वाले इसके बाद में मैं आपको हिंट दे देती हूँ कि चंपारण मूवमेंट के बाद में उन्होंने दो और मूवमेंट किए थे, ठीक है, सत्याग्रह के ही दो मूवमेंट किए थे। उसको कॉमेंट्स में लिख के बताओ, मैं देखती हूँ किसको पता है कि नहीं पता है, तो फिर मैं मतलब मुझे रियलाइज होना चाहिए ना कि बच्चों को समझ आ रहा है। Question number 5, in 1918 Gandhi ji organise satyagraha movement against. 1980 का जो गांधी जी का सत्याग्रह था वो किस लिए था? अरे यार एक तो मैं हमेशा आपको काम देती हूँ और अगले क्वेश्चन में वो ऐसा बन जाता है कि फिर प्रॉब्लम हो जाती है। अब इसमें तो आपको पता चल ही जाएगा कि वो दो कौन से थे, पर ठीक है पहले जवाब दे दो, जवाब दो। चलो 1989 में जो गांधी जी ने सत्याग्रह मूवमेंट किया था वो किसके अगेंस्ट किया था? सबसे पहला वाला जो उन्होंने किया था वो किसके लिए किया था? इंडिगो प्लांटेशन के टाइम पे चंपारण में, ठीक है। उसके बाद में उन्होंने खेड़ा डिस्ट्रिक्ट में किया था, किसके लिए किया था? उन्होंने पीजेंट्स की मदद की थी, है ना। उसके बाद में तीसरा उन्होंने किया था अहमदाबाद में, जहाँ पे कॉटन मिल वर्कर्स के लिए जो है उन्होंने, आ, अपना जो है सत्याग्रह किया था। किसके अगेंस्ट था भाई? कॉटन मिल वर्कर्स को उनको जिताना था। तो कॉटन मिल वर्कर्स की लड़ाई किससे थी? कॉटन मिल ओनर्स से थी, ठीक है। तो कॉटन मिल ओनर्स के अगेंस्ट जो है वो उन्होंने क्या किया था? सत्याग्रह मूवमेंट दिखाया था, ठीक है। Next, Gandhi Irwin pact was signed in, कब गांधी इरविन पैक्ट जो है वो साइन हुआ था? तो गांधी इरविन पैक्ट क्या था? गांधी जी इरविन ने बोला था, इरविन ने गांधी जी को प्रपोजल दिया था कि आप क्या करो, हम लोग कुछ डिस्कस करते हैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। एक वेग ऑफर दिया था उन्होंने डोमिनियन स्टेटस का, लेकिन गांधी जी माने नहीं कि नहीं ये हमेशा हमको चंगुल में फंसा देते और कुछ करते नहीं।
करते नहीं है, है ना, हम तो अपना कुछ और ही अलग से करेंगे। फिर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आया था, फिर उसके बाद में लोग जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों को अरेस्ट कर लिया था रिप्रेशन करते हुए। जब अरेस्ट कर लिया था तो फिर गांधी जी को ऐसा लगा कि अरे यार अरेस्ट कर लिया है, और फिर मतलब इस तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया था ना कि गले पे मतलब चाकू रख के सारी चीज़ें करवा रहे थे ब्रिटिशर्स। तो अब गांधी जी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में हो गए थे कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट बंद करूँ और राउंड टेबल के लिए हाँ करूँ तभी ये क्या करेंगे, प्रिजनर्स को छोड़ेंगे, मेरे देश के लोगों को छोड़ेंगे। तो उन्होंने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए हाँ कर दी थी और गांधी इरविन पैक्ट जो है वो लाया गया था, जिसमें गांधी जी और इरविन ने क्या किया था, बहुत सारी चीज़ें डिसाइड की थी। तो सॉरी, आंसर दिख गया क्या? नहीं दिखना चाहिए था, पर दिख गया हो तो ठीक है, नहीं दिखा हो तो कोई बात नहीं। गांधी जी जो है फिर उन्होंने क्या किया था, चीज़ें डिसाइड की थी कि चलो ठीक है हम क्या करते हैं, बात करते हैं। लेकिन वो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भी गए थे, तब भी क्या हुआ था कि डिसीजन कुछ निकल कर आया नहीं था, है ना। तो इस इसके अराउंड जो है वो बात हो रही है, ठीक है। तो आप कैसे याद रख सकते हो कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बाद में, मतलब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हो गया था, उस बीच में इन्होंने ऐसी हरकत की थी कि गांधी जी को गांधी इरविन पैक्ट के लिए हाँ करना पड़ा था, ठीक है। तो वो 1930 के अबाउट की बात है और उसके बाद में हाँ किया था, तो कहीं ना कहीं 1931 के अराउंड की बात है, ये आप इसको क्या रखना, याद रख लेना। और मार्च वाला ईयर तो है ही, लेकिन यहाँ से आप कंफ्यूज हो सकते हो कि कौन सा मार्च था, तो यहाँ पे तो साइमन कमीशन आया था, है ना, उसके बाद की बात है। तो ये मार्च 1931 जो है वो आप याद रखना गांधी इरविन पैक्ट के लिए। Next question, Muslim League was formed in, Muslim League कब बनी थी भाई? 1908 में बनी थी, 1907 में बनी थी, 1906 में बनी थी या 1905 में बनी थी? ये आपके लिए क्वेश्चन है। किसके लिए क्वेश्चन है? आपके लिए क्वेश्चन है। मैं अभी आंसर आगे बढ़ाऊंगी तो भी मैं इसको छोड़ दूंगी। आपको पता करना है कि मुस्लिम लीग कौन से ईयर में बनी थी, ठीक है। ये आपके लिए एक होमवर्क। मैं आपको कभी होमवर्क नहीं देती, लेकिन मुझे कमेंट्स में दिखना चाहिए कि आप लोग इसका आंसर बताते हो कि नहीं बताते हो। मैं आंसर चेक आंसर चेंज कर देती हूँ, चलो ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 8 क्या है? The resolution of Purna Swaraj was adopted at which session? कौन से सेशन पे पूर्ण स्वराज का जो है वो रिजोल्यूशन लिया था? तो आपको याद होगा कि स्वराज का रिजोल्यूशन किसने लिया था? जवाहरलाल नेहरू जी ने एक सेशन पे लिया था। वो लोग बहुत परेशान हो चुके थे कि अब बहुत हो गया है, अब हम क्या करेंगे, हमको फुल इंडिपेंडेंस चाहिए। ये थोड़ी बड़ी जो चीज़ें ये लोग बार बार ये लोग कर रहे हैं, इससे हमारा कुछ भी होना जाना वाला नहीं है। तो ये कौन सा सेशन था? बहुत सारे सेशंस होते रहते थे अलग अलग जगहों पर, लेकिन जहाँ पर उन्होंने फुल पूर्ण स्वराज की बात की थी, शपथ ली थी, ठीक है, 1930 याद होगा आपको, 26 जनवरी 1930, ठीक है। तो उसके अराउंड जो है वो उन्होंने पूर्ण स्वराज की बात की थी। तो <coughs> सॉरी, कहाँ पे हुआ था ये? लाहौर सेशन पे हुआ था, लाहौर कांग्रेस में, ठीक। Next question, Who was the first writer to create the image of Bharat Mata? Bharat Mata की इमेज किसने क्रिएट करी थी सबसे पहला राइटर? ये मैंने कंसेप्ट वीडियो में जब आपको पढ़ाया था तब मैंने आपको बहुत अच्छे से बोला था कि इसको याद रखना, ये एमसीक्यू में आ जाता है, और देखो आ गया, ठीक है। कौन थे वो जिन्होंने सबसे पहले बनाया था? तो सबसे भारत माता की इमेज किस किसने बनाई थी? एक तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने बनाई थी और एक अपने अबिंद्रनाथ टैगोर जी ने बनाई थी। तो ऐसे भी हम देख सकते हैं कि हमें बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी कहाँ पे दिख रहे थे? यहाँ पे ही दिख रहे हैं। बाकी दो में तो रविंद्रनाथ टैगोर जी दिख रहे हैं, पर नहीं, वो तो अबिंद्रनाथ टैगोर जी थे। तो नहीं, ये यहाँ, यहाँ से हमको क्लियर हो रहा है कि यहाँ पे हमको जो है ऑप्शन अपना दिख रहा है। आ, बाकी एक बार ऑप्शन हम पढ़ भी लेते हैं, क्या पता हम गुमराह किए जा रहे हों क्वेश्चन से। तो Rabindranath Tagore by his painting of mother figure in 1905, नहीं इसके इन्होंने तो ऐसा कुछ बताया नहीं था, इनका तो बैलेड्स वगैरह को लेकर कहानी जो है वो हमको बताई गई है एमसीक्यू में, सॉरी एनसीईआरटी में, कि वो फोकलोर और इसके लिए जो है वो उन्होंने बहुत ज़्यादा कलेक्शन किया था। Rabindranath Tagore through his collection of ballads, nursery rhymes and myths, हाँ ये इन्होंने किया था, ठीक है, ये इन्होंने बहुत ज़्यादा कलेक्ट किया था, लेकिन पेंटिंग का हमको कुछ ऐसा बताया नहीं था वहाँ पे। Bankim Chandra Chatterjee in 1870s by writing the song Vande Mataram and later including it in uh, novel Anand Math. हाँ, ये चीज़ बिल्कुल एग्जैक्ट वही है जो हमने पढ़ी थी। सबसे पहला भारत माता जी की जब बात की गई थी तो यही बोला गया था कि उन्होंने इनकी पेंटिंग बनाई थी और जो है वो वंदे मातरम भी उन्होंने लिखा था नाइनटीन सेवेंटीज़ में, फिर उसको जो है वो आनंद मठ में भी इंक्लूड भी किया गया था और स्वदेशी मूवमेंट जो चल रहा था उसमें भी वंदे मातरम को बहुत ज़्यादा गाया गया था, ठीक है। तो ये आप आंसर बिल्कुल बिना हिचकिचाए टिक कर सकते हैं। Question number 10, Which of the following leader was arrested against whose arrest the public gathering for protest at Jallianwala Bagh? ठीक है, तो इनमें से किसका अरेस्ट हुआ था जिसकी वजह से लोग जो है वो जलियांवाला बाग में गैदर हुए थे? तो जलियांवाला बाग की कहानी याद करो, रिवाइंड करो, जलियांवाला बाग में लोग क्यों इकट्ठे हुए थे? एक तो एनुअल बैसाखी फेयर था, है ना, बैसाखी फेयर जो है वो लगा था, तो कुछ लोगों को तो पता ही नहीं था कि मार्शल लॉ जो है वो इम्पोज हो गया है, कि हमको गैदरिंग वगैरह नहीं करनी है। लोग आसपास के विलेजेस से आ गए थे कि बैसाखी का मेला देखेंगे। बाकी कुछ लोग ने गैदरिंग भी की थी। रॉलेट एक्ट के बाद में ऐसा हो गया था कि गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा पावर मिल गई थी कि यदि कोई भी पॉलिटिकल गैदरिंग करता है, कोई भी पॉलिटिकल एसोसिएशन करता है, तो उसको डायरेक्टली क्या कर दिया जाएगा, उठा के जेल में डाल दिया जाएगा without any trial for 2 years, ठीक है। तो इससे बहुत ज़्यादा पावर आ गई। तो साथ ही साथ मार्शल लॉ भी इम्पोज हो गया था। उस बीच में जब वो एसोसिएशन वगैरह हुए थे तो डॉक्टर सैफुद्दीन खिलचू को जो है वो और सत्यपाल जी को भी क्या कर दिया था, अरेस्ट कर लिया गया था। तो जिसकी वजह से लोगों ने कुछ ग्रुप ऑफ पीपल ने जलियांवाला बाग पे गैदरिंग की थी और बाकी लोग जो है वो बैसाखी का फेयर देखने आए थे। फिर मार्शल लॉ इम्पोज हो गया था और जनरल डायर को क्या दे दी गई थी, कमांड। तो जनरल डायर ने सारे एग्जिट पॉइंट्स को क्या कर दिया था, ब्लॉक कर दिया था और फिर ओपन फायरिंग की थी। जलियांवाला बाग का कंसेप्ट आई होप आपको अच्छे से पूरा वापस से रिवाइज हो गया होगा, ठीक है। तो ऑप्शन याद रखिएगा। Who gave the title Mahatma to Gandhi ji? किसने दिया था महात्मा का टाइटल गांधी जी को? तो कुछ लोग कुछ और नाम देते हैं, कुछ लोग कुछ और नाम देते हैं, लेकिन the real thing is Rabindranath Tagore ji. Rabindranath Tagore ji ने गांधी जी को महात्मा का टाइटल दिया था। He was Mohandas Karamchand Gandhi. Mahatma तो ही वॉज महान आत्मा, ऐसा करके रविंद्रनाथ टैगोर जी ने उनको क्या दिया था, टाइटल दिया था। Next, Which one of the following statement is not true about the basic concept of satyagraha? सत्याग्रह का जो बेसिक कंसेप्ट है उसके लिए कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ट्रू नहीं है, ये हमको बताना है। Emphasis on the power of truth, बिल्कुल सत्याग्रह तो यही होता है, सत्य का मतलब ही ये होता है power of truth. Emphasis on need for need to restrain oneself, क्या खुद को आ, खुद को रोकने के लिए जो है वो सत्याग्रह होता है, देखते हैं। एम्फेसिस ऑन नॉन वायलेंस, हाँ जी बिल्कुल, नॉन वायलेंस को क्या करना था उसके ऊपर ही बहुत ज़्यादा एम्फेसिस दिया गया था कि नॉन वायलेंस, नॉन वायलेंस को अपनाओ। Emphasis on enduring the British dominance, कि भैया ब्रिटिश डोमिनेंस जो है वो चलता रहे, इसको क्या एम्फेसिस किया गया था? तो बिल्कुल भी नहीं, इसको एम्फेसिस बिल्कुल भी नहीं दिया गया था। हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सत्याग्रह को लेकर ट्रू नहीं है? तो हाँ बिल्कुल ये वाली स्टेटमेंट जो है वो गलत है, ठीक है। ब्रिटिश रूल को हम क्यों एंड्योर करवाएंगे ना कि जियो ब्रिटिशर्स हमारे यहाँ पर रहो, तो नहीं, ये वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ही क्या हो जाता है गलत। तो हमको गलत ऑप्शन ही बताना था, तो गलत ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारे लिए सही, ठीक है। Next, which of the following statement are true, इनमें से बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। The Indian Independence Act of 1947 permitted the princely states to remain independent. हाँ, ऐसा बोला गया था कि भैया प्रिंसली स्टेट्स अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं, वो चाहे तो वो इंडिपेंडेंट हो सकते हैं, वो चाहे तो इंक्लूड हो सकते हैं इंडिया में, ठीक है। Next, Sardar Vallabhbhai Patel appealed to to the princes to accept the accession to the Indian Union. Vallabh Bhai Patel ने क्या किया था, अच्छा चलो इसकी पूरी कहानी सुनाती हूँ, छोटी सी कहानी है। क्या था ना कि ब्रिटिशर्स जब यहाँ पर आए थे तो उन्होंने देखा था कि प्रिंसली स्टेट्स जो है वो मतलब उनका काम कैसा था, प्रिंसली स्टेट्स में क्या होता था, मतलब हमारे यहाँ पर पचास परसेंट पे ही समझ लो ब्रिटिश राज चल रहा था। क्यों भैया पचास परसेंट पे ही ब्रिटिश राज क्यों चल रहा था? क्योंकि जो बाकी के लोग थे ना वो प्रिंसली स्टेट्स थे। प्रिंसली मतलब जहाँ पे राजे रजवाड़े राज करते हैं। तो इन्होंने देखा कि राजे रजवाड़ों को कुछ नहीं चाहिए, राजे रजवाड़े इतना चाहते हैं कि उनकी टेरिटरी के अंदर उनका राज बना रहे, है ना। तो ब्रिटिशर्स ने इसी चीज को पकड़ा। उन्होंने वो लोग क्या करते कि इनको बहुत खिलाते पिलाते एकदम चटवाते, और राजे रजवाड़े भी ऐसे थे ना कि हम रॉयल फैमिली के फिरंगियों से हमारा बोलना चालना है, हम लोगों की जान पहचान है, तो ऐसा। तो राजे रजवाड़ों को कोई प्रॉब्लम नहीं थी यदि ब्रिटिश हमारे यहाँ पे राज कर रहे थे, तो उनको ऐसा था कि उन लोगों की ऐसी बातचीत हो चुकी थी ब्रिटिशर्स और प्रिंसली स्टेट्स की कि हम आपके इसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे और आप हमारे प्रिंसली स्टेट में इंटरफेयर मत करना, मतलब आप जो बोलोगे वो हम मानेंगे, लेकिन हमारे स्टेट के अंदर क्या करना है, ये लोग ये सारी चीज़ें क्या होगी, हमारी होगी, ठीक है। तो प्रिंसली स्टेट्स कभी भी नहीं चाहते थे कि इंडिया इंडिपेंडेंट हो, आ रही है बात समझ में? प्रिंसली स्टेट्स बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि इंडिया इंडिपेंडेंट हो, क्योंकि अगर इंडिपेंडेंट होगी तो प्रिंसली स्टेट्स के जो प्रिंस है उनको अपना राजपाट छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया पूरा एक हो जाएगा और प्राइम मिनिस्टर का रूल आएगा। तो प्रिंसली स्टेट से गांधी जी की बिल्कुल भी नहीं बनती थी, क्योंकि इंडिपेंडेंस वो लोग नहीं चाहते थे और गांधी जी क्या चाहते थे कि इंडिपेंडेंस आए, ठीक है। थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत धुंधला धुंधला तो समझ में आ गया ना। तो ऐसी कंडीशन वहाँ हो रही थी। अब जब इंडिया को पूरी तरीके से फ्रीडम दिया जा रहा था ना, इंडिपेंडेंट घोषित किया जा रहा था, तो प्रिंसली स्टेट्स को ऐसा बोल दिया गया था कि तुम्हारी इच्छा, ब्रिटिशर्स ने ऐसा बोल दिया था कि तुम्हारी इच्छा। तो गांधी जी को और ज़्यादा चिढ़ मची कि ये यार एक तो वैसे ही इन्होंने इनको इतना भटका रखा है और ऊपर से कह रहे तुम्हारी इच्छा, तो अब इनकी इच्छा के हिसाब से तो ये तो सब अलग अलग हो जाएंगे कि नहीं हमको इंडिया में नहीं रहना, हमको इंडिया में नहीं रहना। तो फिर हम जो इतने साल से मगजमारी कर रहे हैं कि एक इंडिया बनाना है, एक इंडिया बनाना है, वो कैसे होगा? तो फिर वल्लभ भाई पटेल जी ने यहाँ पर क्या किया, इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। उन्होंने प्रिंसली स्टेट को ये भी बोला कि नहीं आपको क्या करना है, आप देख लो, मतलब उनको पहले तो प्लीज़ किया कि यार आप मत जाओ मत जाओ मत जाओ ऐसे करके। फिर बाद में तो वल्लभ भाई पटेल जी ने बोल दिया था कि अब हम क्या करेंगे, हम आर्मी के थ्रू करेंगे, आपको नहीं जाना है मतलब नहीं जाना है, या आपको रहना ही है यहाँ पर, जो मन से आ जाता है बहुत अच्छी बात है, इंक्लूड हो जाता है बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई निकल के जाता है तो फिर उसको देखा जाएगा, है ना। तो ऐसा किसने किया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने किया था। Junagadh, Hyderabad and Kashmir did not sign the instrument of accession. ये तीन जो है ये एक्सेप्शन थे। कश्मीर तो अभी भी जो है वो चल ही रहा है उसका तो, बाकी जूनागढ़, हैदराबाद और कश्मीर को आप याद रख सकते हो, ये एक इंडिविजुअल क्वेश्चन की तरह भी आ सकता है, ठीक है। तो ये भी है। तो यहाँ पे तो मुझे तीनों स्टेटमेंट ही सही लग रही है, क्या है भाई, हाँ तीनों स्टेटमेंट ही सही है, ठीक है, तो तीनों स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट, मैच द फॉलोइंग, हमको बताना है कि कौन कौन का क्या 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 थॉट्स है ऐसे। विलियम जॉन्स और विलियम जॉन्स के बारे में बताना है, थॉमस मैकॉले के बारे में बताना है, रविंद्रनाथ टैगोर जी के बारे में बताना है और महात्मा गांधी जी के बारे में बताना है। रिस्पेक्ट फॉर एंशिएंट कल्चर्स है इधर, क्रिटिकल ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज है इधर, और learning in a natural environment, ठीक है, और प्रमोटिंग इंग्लिश लैंग्वेज, ये तीन चीजें हैं, ठीक है। तो लर्निंग इन नेचुरल एनवायरनमेंट जो है ना वो तो रविंद्रनाथ टैगोर जी का ही था, सी। तो सी जो है वो थ्री, सी थ्री कहाँ कहाँ पे दिख रहा है, इन दो ऑप्शन में दिख रहा है, मतलब ये तो है, ये हट जाते हैं, ठीक है। ऐसे ऑप्शन कैंसिल कर सकते हैं, मैं तो ऐसे ही करती हूँ इनको कि जहाँ जहाँ पे जो जो आंसर पता है उसको देख लो, कहीं पे मिल रहे हैं तो पता चल जाएगा। अब दोनों में ए वन, ए वन दे रखा है, ए वन, ए वन दे रखा है दोनों में, और सी थ्री है, सी थ्री है, बी टू है कि बी फोर है, ये अगर हमको पता चल जाता है तो हमारा ऑप्शन क्लियर हो जाएगा। बी क्या है, बी टू है या बी फोर है, बी टू है या फिर बी फोर है। तो थॉमस मैकॉले इंग्लिश लैंग्वेज के लिए क्रिटिकल थे या फिर इंग्लिश लैंग्वेज को प्रमोट करते थे? बिल्कुल प्रमोट करते थे थॉमस मैकॉले, तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तो ये बी फोर जो है वो हमको लग रहा है कि वो क्या करते थे, प्रमोट करते थे। एक बार फिर सारे ऑप्शन क्या कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं। ए वन कह रहा है William Jones respect for ancient culture, हाँ विलियम जॉन जो है वो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे एंशिएंट कल्चर को। बी का क्या है, four, Thomas Macaulay promoting English language, Rabindranath Tagore learning in a natural environment and Mahatma Gandhi was critical of English language. बिल्कुल सही लग रहा है, देख लेते हैं, आंसर इज बी करेक्ट है। तो इस तरीके के ऑप्शंस आप इस तरीके से सॉल्व कर लोगे ना, आ रही बात समझ में, हो जाएगा ना, ठीक है। Next, forced recruitment means a process by which, हमने चैप्टर में ये वर्ड आया था कि फोर्सफुली जो है वो रिक्रूटमेंट किया जाता था, किस लिए, वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे हमने देखा था कि लोगों के अंदर, विलेजेस के अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा भर गया था। क्यों भर गया था? क्योंकि ब्रिटिशर्स क्या कर रहे थे, फोर्सफुली रिक्रूट कर रहे थे आर्मी में कि ये लोग आर्मी में जाए और फिर हमारे लिए क्या करें, वहां पर जाकर लड़ें, ठीक है। तो फोर्स रिक्रूटमेंट क्या होता है ये हमको इसके अंदर से देख के बताना है। Indians were forced by the Britishers to finance British army. क्या फोर्स मतलब फाइनेंस करने के लिए करते थे? नहीं करते थे, इनको तो मांगने की जरूरत ही नहीं थी, ये तो खुद ही ले गए थे सारा का सारा पैसा हमारे यहाँ से। Indian princes had to supply soldiers to fight for the British. Indian soldiers, Indian princes को नहीं करना पड़ता था ये काम, ये बात तो पक्की है। The colonial state forced people in rural areas to join the army. यही, it is exactly what I told you. तो क्या है, सी वाला आंसर जो है वो हमको दिख रहा है, बिल्कुल सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, next question, question number 16, the business classes and industrialist lost enthusiasm for the civil disobedience movement because. Business classes का हमने पढ़ा था कि बिजनेस क्लासेस क्या कर रही थी, बहुत ज़्यादा हेल्प कर रही थी, किस लिए, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के लिए। इवन वो फाइनेंस भी कर रही थी, लेकिन फिर उन्होंने देखा कि बीच में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को रोक दिया गया है, है ना। तो उनके दिमाग में आया कि अब यार ये ऐसे करेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा, हम लोगों का बिजनेस जो है वो बहुत ज़्यादा ठप हो जाएगा। तो मैंने आपको उससे याद भी दिलाया था, एक मीम लगाया था, ठीक है अब मैं चलता हूँ करके, है ना। तो ये हमको देखना है कि वो बिजनेस के लिए थोड़े से कॉन्शियस हो गए थे कि बिजनेस को जो है वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी अगर ऐसी चीज़ें चलती रहीं तो। तो देख लेते हैं ऑप्शन में कहाँ पे मिल रहा है। They lost faith in Gandhi ji's method, या फिर they were frightened by British repression, या फिर the spread of violent activities worried them about prolonged disruption of business and failure of round table conference in London, या फिर ऑल ऑफ द अबव, या फिर ये चारों थे। तो भैया लॉस्ट गांधी जी की मेथड में क्या उनको दिक्कत हो रही थी कि गांधी जी जो है वो गलत मेथड अपना रहे हैं, या फिर वो डरते थे क्या ब्रिटिश रिप्रेशन से, या फिर ये वाला ऑप्शन जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा रियल दिख रहा है, क्योंकि अगर ये जो वायलेंट एक्टिविटीज़ बढ़ती है तो बिजनेस में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, लोग जो है वो खरीदने बेचने वाले सारी चीज़ों से बहुत हट जाएंगे। दूसरी चीज़ ये भी होगी कि यदि ये चीज़ चलती रहती है तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लंदन में जहाँ पर, अ, गांधी जी जाने वाले थे और अपनी बात रखने वाले थे किस चीज़ की, कि भैया, अ, हमको वो, अ, रुपी स्टर्लिंग रेशो वाला काम करवाना है और इम्पोर्ट गुड्स का भी कुछ करवाना है, मैंने आपको पूरा बताया था, तो उसमें क्या हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये वाला ऑप्शन जो है वो सही लग रहा है मुझे और बिल्कुल सही भी निकला, ठीक है। तो business classes and industrialist lost enthusiasm in the civil disobedience movement, इसीलिए ही उनको गांधी जी के अंदर भरोसा था, ऐसी बात नहीं है, जिसलिए इसीलिए तो वो क्या कर रहे थे, बहुत ज़्यादा फाइनेंस कर रहे थे और मतलब कि आप मूवमेंट करो, हम रहेंगे आपके साथ में। लेकिन प्रॉब्लम ऐसी हो रही थी कि मूवमेंट आते और फिर रुक जाते, फिर आते फिर रुक जाते, तो इस वजह से इनके बिजनेस में जो है इनको बहुत ज़्यादा परेशानी उठाने को मिल रही थी। Next question, Khilafat committee was formed in 1919 in the city of, कहाँ पे बनी थी? तो हमने बात की थी दो यंग लीडर्स की, है ना, और गांधी जी की। गांधी जी सोच रहे थे कि कुछ ऐसा पॉइंट मिल जाए जिससे हम क्या करें, मुस्लिम्स और हिंदू को क्या कर लें, मिला लें और कुछ एक मास स्ट्रगल हम लोग करें। तो खिलाफत वाला प्रॉब्लम जो है वो गांधी जी को दिखा था, ठीक है। अ, शौकत अली और ये दोनों ब्रदर्स थे, तो उन्होंने क्या किया था, बताया था कि यार चलो गांधी जी हम क्या करते हैं, देख लेते हैं, कुछ कर लेते हैं। तो कमेटी बिठाई गई थी, खिलाफत कमेटी, कौन सी सिटी में? बॉम्बे में। बॉम्बे में खिलाफत कमेटी जो है वो बिठाई गई। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है बाबा रामचंद्र के बारे में, ठीक है। तो बाबा रामचंद्र कौन थे पूछ रहे हैं, हु वाज, मतलब हु तो नहीं लिखा है पर यहाँ पे लिखा है ना बाबा रामचंद्र वाज, तो मतलब बाबा रामचंद्र के बारे में पूरा जो है वो डिटेल हमको क्या मिलेगा, ऑप्शन में मिलेगा, उसमें से देख के हमको क्या करना है, टिक। अ संन्यासी who was earlier an indentured labour, बिल्कुल सही, वो कहाँ पे गए थे? फिजी में, याद होगा आपको। Leader of peasants revolt in Awadh, हाँ जी बिल्कुल, अवध किसान सभा भी बनाई थी, किसके साथ में मिलकर? जवाहरलाल नेहरू जी के साथ में मिलकर, ठीक है। तो अवध आप इस तरीके से याद रख सकते हो। वहां पर अवध किसान सभा में स्पेलिंग ये वाली दी है तो बच्चों को कंफ्यूज हो जाता है कि ये तो अवध है और ये अवध है, तो दोनों क्या होंगे, अलग होंगे, अलग अलग नहीं है, दे आर ऑलमोस्ट सेम, सिर्फ प्रोनाउंसिएशन का डिफरेंस है, है ना। तो ये क्या है, ये दोनों सेम है, कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना। Founder of Kisan Sabha of Awadh in October 1920 along with Jawaharlal Nehru, देखो वही वाला पॉइंट नीचे आ गया। तो चलो ये क्या है, हमारे सारे पॉइंट्स बिल्कुल सही है, तो I feel all of the above क्या होना चाहिए आंसर इसका, जो कि बिल्कुल सही है। आप जीत चुके हैं 5 करोड़ रुपए, नहीं अभी बाकी है। Question number 19, who was the writer of the book Hind Swaraj? तो हमने गांधी जी की बात की थी जब हम नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की तरफ बढ़ रहे थे, सत्याग्रह में हमने सारी बात की थी, तब हमने बताया था कि उन्होंने अपनी बुक हिंद स्वराज में कुछ कुछ लिखा है।
ठीक है, हिंद स्वराज में कुछ कुछ लिखा है, मतलब ये बुक किसकी है, हिंद स्वराज किसने लिखी है, महात्मा गांधी जी ने लिखी होगी, किसी और ने थोड़ी लिखी होगी। ठीक है, तो किसकी है ये book Hind Swaraj? Mahatma Gandhi. C answer क्या होना चाहिए, C. C is the correct answer. Next question, Muslim leaders and intellectuals are concerned about the status of Muslim as a minority in India because हमने जब लास्ट में पढ़ा ना कि दो लिमिटेशंस थी किसकी, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की। सबसे पहले कौन थे, दलित, हरिजन, और दूसरे थे मुस्लिम्स। तो मुस्लिम्स के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई गई कि वो लोग क्या हो गए थे, बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो गए थे, क्योंकि एक सेंस ऑफ डिस्ट्रस्ट बन चुका था दोनों के बीच में, इंडियंस के बीच में, मतलब इंडियंस तो दोनों थे लेकिन हिंदूज के बीच में और मुस्लिम्स के बीच में। फिर सबसे बड़ी मेन प्रॉब्लम उनको क्या आ रही थी ना, सबसे बड़ी मेन प्रॉब्लम ये आ रही थी कि बाकी सारी चीज़ें ठीक है, सेपरेट इलेक्टोरेट करना या फिर रिजर्वेशन सीट देना, ये सब वो क्यों कर रहे थे, क्यों डिस्ट्रस्ट बना था, उसका मेन कारण ये है क्योंकि वो देख रहे थे कि Congress was majorly associated with Hindu people, जैसे कि हिंदू महासभा और ये सारी चीज़ें। तो उनको एक डर बैठ गया था क्या अपने अंदर कि यार कहीं ऐसा ना हो कि इनके चक्कर में जो है वो हमारी जो कम्युनिटी है उनका आ, कहीं ना कहीं स्टेटस जो है वो क्या हो जाए, कमज़ोर पड़ जाए और वो स्टेटस उभर के ना आए, दब जाए। ठीक है, तो ये इतना हमने पढ़ा था। अब हम ऑप्शंस में देख लेते हैं कि क्या क्या ऑप्शंस हैं। There was distrust and suspicion between two communities, हाँ ये तो था, ठीक है, ये तो था, डिस्ट्रस्ट तो हो गया था दोनों कम्युनिटीज के बीच में। They feared that their culture and identity would be submerged under domination of a Hindu religion. तो यदि ये दो ऑप्शन भी आपको दिखे ना कहीं ना कहीं, तो आपको हमेशा इसी ऑप्शन को टिक करना है। क्यों मैम, क्यों टिक करना है? क्योंकि ये तो जो है डिस्ट्रस्ट तो वाज अ आउटपुट, वो तो क्या था, रिजल्ट था कि इतनी सारी चीजें हो रही हैं, उसका एक रिजल्ट था। लेकिन बेसिक जो जड़ थी वो ये थी ना कि डिस्ट्रस्ट क्यों बना था, क्यों उनके बीच में एक दूसरे को लेकर भरोसा नहीं था, क्योंकि उनको ऐसा लगने लगा था कांग्रेस के एक्शन से कि हिंदू जो है वो क्या करेंगे, कहीं ना कहीं हमारे स्टेटस को सबमर्ज कर देंगे, ठीक है, मतलब हम कहीं ना कहीं दब जाएँगे, हम उभर के बाहर नहीं आ पाएँगे यदि हम इंडिया में ही रहे तो। तो ऐसा जो है ये इनका फियर था। बाकी के भी ऑप्शंस हम देख लेते हैं। Their leaders differed with policies of Congress, हाँ थोड़ी तो पॉलिसीज जो है वो अपने हिसाब से, क्योंकि वो दे वर सीइंग देमसेल्व्स ज़्यादा कि हमारी कम्युनिटी नहीं दब जाए, हमारा ऐसा ना हो जाए, जो कि उनकी जगह पर वो सही लोग सही थे, लेकिन ये हो रहा था कि उनकी पॉलिसीज जो है वो क्या हो रही थी, डिफर कर रही थी किससे, कांग्रेस की, कांग्रेस से। The Congress was not ready to grant them a separate electorate, हाँ मतलब मना कर दिया था ना, मतलब ऐसे नेगोशिएशंस तो चल रहे थे, लेकिन फिर आ, जयकर जी ने जो है वो मना कर दिया था, हमने पढ़ा था, है ना। तो उसकी वजह से क्या हो गया था, बिल्कुल सारा ये इलेक्टोरेट का जो प्रोसेस था, लोग सोच रहे थे कि कहीं ना कहीं क्या होगा, रिजॉल्व होगा ये वाली चीज़, वो चीज़ क्या हुई, रिजॉल्व ही नहीं हो पाई, साफ उन्होंने मना कर दिया कि इलेक्टोरेट हम नहीं देंगे। तो अब आप देखोगे ना, ये वाला क्वेश्चन हमने क्यों डाला है, इसमें आपको सारे ऑप्शन जो है वो रेलेवेंट लगेंगे। NTSE में यूजुअली ऐसा ही होता है कि most of the option that you see are mostly relevant एक दूसरे से, आपको उसमें से चूज करना पड़ेगा कि बेसिक रूट कौन सा है इन सारी चीजों का। कांग्रेस की पॉलिसी से, अ, वो ना करना, अग्री ना करना, और जो है वो सेपरेट इलेक्टोरेट भी ना देना, तो इन सब की बेसिक रूट क्या थी, उनको ऐसा लग रहा था कि बस हमारा जो है सबमर्ज हो जाएगा और हिंदू क्या हो जाएँगे, हमारे ऊपर डोमिनेट करेंगे। तो you need to choose the best from all these. आ रही है बात समझ, समझ रहे हो ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ठीक है। तो आपको इनमें से क्या करना है, बेस्ट चूज करना है, इसलिए this is the best answer I feel. एक बार ही चेक कर लेते हैं, दिस इज राइट बी। इस तरीके से क्वेश्चन आए तो बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, क्योंकि आपको डेफिनेटली लगेगा कि यार क्या चूज करूं, लग तो सारा ही सही रहा है, लेकिन यू नीड टू सी कि बेसिक जो है वो रूट क्या है इन सारी, ये कहीं ना कहीं ये जो तीन पॉइंट है ना वो सब भी इन्हीं से जुड़े हुए हैं, कारण तो यही था। तो इसलिए हमको क्या करना है, मोस्ट प्रेफरेबल आंसर को क्या करना पड़ेगा, चूज करना पड़ेगा। ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होती है ना, इसमें ऐसा ही होता है। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस तो इजी आएँगे, जैसे कि हम अभी तक करते आ रहे थे कि आपको अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ा हुआ है, चैप्टर आपको बहुत बढ़िया तरीके से आता है, तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। चैप्टर आप अच्छे से पढ़ के आए हो ना, तो आप सारे MCQs क्या कर लोगे, एकदम टक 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 टिक कर लोगे बहुत अच्छे से। लेकिन कुछ ऑप्शंस तो वो जाहिर सी बात है, चार पाँच छः सात क्वेश्चन तो वो ऐसे रहते ही हैं, मुश्किल छः सात तो मैं बहुत बता रही हूँ, मुश्किल से कुछ चार पांच क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जिसमें आपको कंफ्यूजन क्रिएट होगा कि किसको चूज करूँ, तो इतना तो चलता है, ठीक है, इसीलिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है। उसमें से आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा कि थोड़ा सा अपना कॉन्साइंस लगाना पड़ेगा उस समय पे कि क्या सही होना चाहिए। The non cooperation Khilafat movement began in, कौन से समय पे नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट जो है वो शुरू हुआ था, ठीक है। तो आई फील खिलाफत मूवमेंट कहीं ना कहीं 1921 के आसपास की बात है, तो देख लेते हैं, आंसर चेक कर लेते हैं। हाँ, 1921 इज द एग्जैक्ट आंसर, क्योंकि Khilafat movement, non cooperation movement जो है वो शुरू करना चाहते थे Gandhi ji, non cooperation movement शुरू करना चाहते थे। और हाँ, उसके बाद में उनको ऐसा लग रहा था कि कुछ ऐसा करूं जिससे कि क्या हो, आ, सारे लोग जो है कहीं हिंदू और मुस्लिम क्या हो, यूनिफाई हो जाए, कहाँ हो जाए, यूनिफाई हो जाए, एक हो जाए। और उसके बाद में खिलाफत कमेटी बैठी थी बॉम्बे में, वो भी इसके अराउंड ही बैठी थी, ठीक है। तो इसलिए आप उस तरीके से रिलेट कर सकते हो। तो 1921 is the most appropriate answer.
Next, which of the following was the reason for calling of the non cooperation movement by Gandhi ji? इनमें से कौन सा रीजन है कि गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को रोक दिया? क्योंकि हम जानते हैं कि दोनों मूवमेंट ऐसे ही हुए थे, नॉन कॉपरेशन भी और सिविल डिसोबीडियंस भी। गांधी जी ने फुल फ्लेजेड तरीके से क्या किए थे, शुरू किए थे, लेकिन लोग वॉयलेंट हो गए थे, लोग मारा मारी करने लगे थे, लोग दंगे करने लगे थे, है ना। तो इस वजह से गांधी जी को नॉन कॉपरेशन मूवमेंट तो इसलिए रोकना पड़ा था क्योंकि चौरी चौरा वाला इंसिडेंट हो गया था, है ना। लोगों, लोग पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे थे, लेकिन फिर पुलिस से क्या हो गई, उनकी कुछ कचकच भजभज हुई और फिर लोगों ने क्या कर दिया, पुलिस स्टेशन को ही फूक मार दिया, है ना। तो पुलिस स्टेशन को ही उड़ा दिया उन्होंने, तो उसमें बहुत सारे लोग मारे भी गए थे। तो इसलिए गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट रोक दिया था, ठीक है। अब इसके साथ में मैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी आपको बता दूं। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट क्यों रोका गया था? क्योंकि गांधी जी जो है उन्होंने देखा कि क्या करते हैं, हम पैक्ट में आ जाते हैं, मतलब गांधी जी जो है वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हो गया था, सारा कुछ जो है वो बढ़िया तरीके से चल रहा था, लेकिन क्या हुआ कि लोगों को अरेस्ट कर लिया था, बहुत ज़्यादा परेशान होने लगे थे, लोगों को बिल्कुल अंदर ले लिया था, अरेस्ट कर दिया। तो फिर गांधी जी ने क्या कर दिया था, हाँ कर दी थी कि चलो ठीक है, क्या करते हैं, आ, देख लेते हैं, इरविन पैक्ट मान लेते हैं और चले जाते हैं वहाँ पर राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए। फिर गांधी जी वहाँ से आए थे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करके, तो उन्होंने देखा कि यहाँ पे तो कुछ और ही सीन चल रहा है, हेलो ब्रदर ब्रदर इधर करके मैंने आपको समझाया भी था, ठीक है। यहाँ पे कुछ और ही सीन चल रहा था, जवाहरलाल नेहरू जी को और अबुल गफ्फार खान को क्या कर दिया था, गफ्फार खान को अरेस्ट कर लिया था और ऐसी सारी चीज़ें जो हो गई थी। तो फिर से उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च किया था, लेकिन इतने अच्छे तरीके से वापस से वो लॉन्च नहीं हो पाया था। हालांकि चला तो था कुछ समय तक, लेकिन एक जो शुरुआती एंथुजियाज्म था वो क्या हो गया था, खत्म हो गया था, ठीक। तो आप इस तरीके से दोनों एक क्वेश्चन करो तो उसके साथ में दूसरा भी रिलेट कर लिया करो, ताकि वहीं के वहीं क्या हो जाए, टॉपिक खत्म हो जाए। नॉन कॉपरेशन की यदि हम बात करें तो क्या है, प्रेशर फ्रॉम ब्रिटिश गवर्नमेंट। क्या ब्रिटिश गवर्नमेंट ने प्रेशराइज किया था आ, आ, गांधी जी को कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बंद कर दो? अरे गांधी जी कहाँ प्रेशर में आने वाले थे। Round second round table conference की वजह से क्या? बिल्कुल भी नहीं। गांधी जी अरेस्ट, गांधी जी का अरेस्ट हुआ था क्या? गांधी जी का अरेस्ट अभी नहीं, उधर वाली बात है ये। चौरी चौरा इंसिडेंट, चौरी चौरा इंसिडेंट जो है वो बिल्कुल सही आंसर है और मैंने अभी आपको बताया भी था, this is the right answer. Next question, a form of demonstration used in non-cooperation movement in which people block the entrance to a shop, factory or office is called. तो बच्चे ना ये वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, उनको ऐसा लगता है कि इसका आंसर क्या है, बॉयकॉट। क्या ये आंसर सही है? बॉयकॉट मतलब क्या होता है? बॉयकॉट करना मतलब चीजों को बंद कर देना, उसका यूज बंद कर देना, उसको छोड़ देना। जैसे हमने क्या किया था, सिंपल तरीके से याद रखना, हमने चाइनीज प्रोडक्ट जो है वो बॉयकॉट किए थे ना कि हम नहीं यूज करेंगे, चाइनीज ऐप्स यूज नहीं करेंगे, चाइना को जो भी हम हमारी तरफ से क्या कर रहे हैं, मतलब अच्छा बना रहे हैं उनके प्रोडक्ट्स यूज़ कर करके, उनके एप्लीकेशन यूज़ कर करके, तो अब हम वो क्या करेंगे, नहीं करेंगे। तो हम क्या कर रहे थे, हम बॉयकॉट कर रहे थे चाइना को, ठीक है, आ रही है बात समझ में। लेकिन यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि ये डेमोन्स्ट्रेशन था किसमें, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में, जिसमें पीपल क्या करते थे, लोग क्या करते थे, शॉप, फैक्ट्रीज और ऑफिस के एंट्रेंसेस को ब्लॉक करते थे, आने जाने नहीं देते थे, ठीक है। तो इसको बॉयकॉट करना नहीं बोलते, इसको बोलते हैं पिकेटिंग। क्या बोलते हैं, पिकेटिंग, ठीक है। कंफ्यूज तो नहीं हो गए, बॉयकॉट और पिकेटिंग के अंदर डिफरेंस समझ में आ गया, ठीक। Next next the Simon Commission was boycotted because, अब साइमन कमीशन क्यों बॉयकॉट हुआ था? साइमन कमीशन इसलिए बॉयकॉट हुआ था क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही थी। और फिर क्या किया था Simon John, sir John Simon को क्या किया था, वहाँ से हमारे यहाँ पर भेजा गया था। किस चीज़ के लिए? आ, कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स लेकर आए साइमन सर हमारे लिए और प्लानिंग करे कि आगे क्या करना है क्या नहीं करना है। तो प्लानिंग के लिए तो भेजा, लेकिन हमारे लिए प्लानिंग करनी थी और हमारा एक भी मेंबर जो है वो कमेटी में नहीं था। तो तुमको हमारे लिए प्लानिंग करनी है और तुम हमसे ही नहीं पूछ रहे हो कि हमको क्या परेशानी है, हमको क्या चेंजेस चाहिए, तो मतलब क्या तुम सारा कुछ तुम्हारे हिसाब से कर लोगे। तो लोग क्या हो गए थे, बहुत ज़्यादा गुस्सा गए थे, इसलिए लोगों ने क्या किया, साइमन कमीशन को बहुत ज़्यादा बॉयकॉट किया था। गो बैक साइमन के नाम से क्या लगाए थे, नारे लगाए थे। क्या हो सकता है भैया इसमें, there was no British member in the commission. हाँ जी नहीं, ब्रिटिश मेंबर बोल रहे हैं, इंडियन मेंबर बोलते तो हम टिक कर देते। नो ब्रिटिश मेंबर नहीं, यहाँ पर तो सारे के सारे ब्रिटिश मेंबर ही थे, ठीक है। अगर नो इंडियन मेंबर लिखा होता तो बिना सोचे समझे टिक कर देते। It demanded separate electorates from Hindu for Hindus and Muslim, नहीं बिल्कुल भी नहीं। There was no Indian member in the commission, very good, this is the right answer. It favoured the Muslim over the Hindus, यहाँ पे जॉन साइमन कमीशन में ऐसी कोई भी बात नहीं हुई थी। इवन साइमन कमीशन को हटाने के लिए तो सारे के सारे ग्रुप्स क्या हो गए थे, एक हो गए थे, डेमोन्स्ट्रेशन सबने मिलके किया था। This is the right answer. अगर इसका ईयर पूछे कि साइमन कमीशन कब आए थे तो 1928 जो है वो देख लेना, ठीक है। Next, who formed the Swaraj Party within the Congress? तो स्वराज पार्टी, अरे आंसर वो की दब जाती है यार, चलो ठीक है। Who formed the Swaraj Party within the Congress? Congress किस, कांग्रेस की स्वराज पार्टी जो है वो किसने बनाई थी? तो हमने देखा था कि लोग जो है वो अब सोचने लगे थे, जो लिबरल्स और मॉडरेट्स थे वो सोचने लगे थे कि क्या करें, हम काउंसिल इलेक्शन जो है वो लड़ते हैं, फिर वहाँ पे जाके हम डिबेट करेंगे कि नहीं आप जो कर रहे हो वो गलत कर रहे हो, ये जो काउंसिल्स है ये क्या है, प्योरली डेमोक्रेटिक नहीं है और हमको क्या चाहिए, डेमोक्रेटिक काउंसिल चाहिए। उनका, उन लोगों का ऐसा मानना था कि ये डेमोन्स्ट्रेशन वगैरह रोड पे उतरने से अच्छा है हम उनके सामने जाके लड़ें, है ना, और उनको बताएं कि ये जो है ये गलत कर रहे हो आप, ठीक है। वहीं के वहीं जो हमारे रेडिकल्स थे जैसे जवाहरलाल नेहरू हो गए, सुभाष चंद्र बोस जी हो गए, ये क्या चाहते थे कि फुल इंडिपेंडेंस की बात हो। तो ये जो स्वराज पार्टी है ना, ये इलेक्शंस के लिए खड़ी हुई थी और मतलब बनाई गई थी। किसने बनाई थी? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू जी ने, ठीक है। तो इसका याद रखना आप, इसके अराउंड जो ये बात कर रही हूँ मैं, वो जो पैराग्राफ है उसी में वहाँ पर ही लिखा हुआ है, ठीक है। तो स्वराज पार्टी किसने बनाई थी? सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू जी ने, ठीक है। मतलब कितने अच्छे से ये ऑप्शंस बना के देते हैं ना कि बच्चा कंफ्यूज हो जाए। अब अब्दुल गफार खान और महात्मा गांधी का नाम एक साथ में दे दिया क्योंकि एक इंसिडेंट है जहाँ पे दोनों को साथ में अरेस्ट किया था। जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जी का नाम दे दिया क्योंकि ये जो लाइन जहाँ पर एनसीईआरटी में लिखी है ना, उसके जस्ट नीचे जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जी की बात कही गई है, ताकि बच्चा क्या हो जाए, कंफ्यूज हो जाए। लेकिन हमको अड़े रहना है क्योंकि हमारे क्या है कॉन्सेप्ट बिल्कुल पूरी तरीके से क्लियर कट एकदम, तो हम कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होंगे, ठीक। Next question, who founded depressed classes association in 1930? किसने बनाई थी? अच्छा, डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन क्या होता है? Later known as, later known as scheduled caste, ठीक है। देखा था हमने एनसीईआरटी में बताया था बहुत अच्छे से। तो ये किसने बनाई थी, ये किस किस समय की बात हो रही है? वो जो हरिजन वाला पैराग्राफ है ना, limitations of civil disobedience movement, उसमें ये बात की गई थी कि सेपरेट इलेक्टोरेट मांग रहे थे हरिजन, जिसके लिए गांधी जी ने बिल्कुल भी आ, मतलब गांधी जी नाराज हो चुके थे बहुत, और डॉक्टर बी आर अंबेडकर और गांधी जी के बीच में सेकेंड राउंड टेबल के टाइम पे इवन क्या हो गई थी, क्लैशेस भी हो गए थे, क्योंकि गांधी जी ऐसा मान रहे थे कि आप लोग अपनी जगह सही हो, लेकिन इससे क्या होगा ना कि अगर आप भी सेपरेट इलेक्टोरेट मांगोगे, फिर हर कम्युनिटी सेपरेट इलेक्टोरेट मांगने लगेगी, तो फिर एक यूनियन देश होने का मतलब क्या है, यूनाइटेड देश होने का मतलब क्या है। तो वो उनका ऐसा मानना था कि यदि सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया तो फिर यूनिटी में जो है वो बहुत भयंकर बड़ी वाली क्या आ जाएगी, तिराड़ आ जाएगी। तो हमको क्या करना है, ये वाला काम नहीं करना है। इवन फिर Subhash Chandra this doctor B R Ambedkar also realise कि हाँ चलो ठीक है, आप ये मत दो सेपरेट इलेक्टोरेट, लेकिन क्या करो, हमको एटलीस्ट रिजर्व्ड सीट्स ज़रूर दो, ठीक है, जो कि जनरल इलेक्शन से भले से हो आ, लड़े, लेकिन क्या हो, रिजर्व्ड सीट जो है वो हमको मिलनी चाहिए, ठीक है। तो ये बात उस समय पे चल रही थी। तो वहीं पैराग्राफ में आप एक चीज़ देखोगे कि सुभाष चंद्र बोस जी ने बनाई थी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने बनाई थी, सब ऐसा हो जाता है, ठीक है, लेकिन कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना। जहां पर भी हरिजन की बात हो वहां पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर ही आएंगे और कोई भी नहीं आने वाला, ठीक है। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या बनाई थी, डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन जो है वो बनाई थी, ठीक है। नाम क्या है, डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन किसने बनाई थी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी, ठीक। Next question.
Who, where did Mahatma Gandhi start his famous salt march on 12th March 1930? Even ये वाली डेट भी आ जाती है, भूलना मत बिल्कुल भी, ये डेट भी आ जाती है कि सॉल्ट मार्च या डांडी मार्च कब शुरू हुआ था, क्या ईयर था इसका, तो बिल्कुल ऐसे टाइमलाइन जो है वो बना के रखना। इवन आपके एनसीईआरटी में एक जगह पर पूरे, अ, ऐसा ब्लॉक बना हुआ है और उसके अंदर ईयर के साथ साथ में मूवमेंट्स दे रखे हैं, तो जब आप चैप्टर पढ़ो ना तो ऐसे शुरुआत में क्या हुआ, उसका ईयर, उसका ईयर, उसका ईयर, ऐसे करके लिख लेना तो आपको याद रहेगा। इवन मूवमेंट भी सीक्वेंस में समझ में आ जाएगा कि किसके बाद में क्या क्या हुआ था, कंफ्यूज नहीं होगे। और क्योंकि मूवमेंट सीक्वेंस में समझ में आ जाएंगे तो ईयर भी अपने आप टाइमलाइन जो है वो सीक्वेंस में चलती रहेगी, तो कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। और MCQs में जो है वो ईयर बिल्कुल आते ही आते हैं, दो चार तो फंस ही जाते हैं, हिस्ट्री में से तो आते ही आते हैं, ठीक है। तो डांडी मार्च कहाँ से शुरू हुआ था, यहाँ पे बच्चे थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं, बच्चे कहते हैं कि डांडी मार्च जो है वो साबरमती था और इधर क्या था, डांडी था, ठीक है। तो डांडी मार्च मतलब क्या, डांडी तक पहुंचने के लिए क्या किया गया है, मार्च किया गया है। डांडी तक जाने के लिए क्या कर रहे हैं, मार्च, मार्चिंग कर रहे हैं। तो शुरू कहाँ से होगा, जहाँ पे गांधी जी रहते थे, तो गांधी जी कहाँ पे रहेंगे, आश्रम में ही रहेंगे ना। तो शुरू कहाँ से होगा, साबरमती आश्रम से होगा, और खत्म कहाँ पे होगा, डांडी पे होगा। कंफ्यूजन तो नहीं है ना बिल्कुल भी, ठीक है। तो यदि कोई पूछे कि महात्मा गांधी ने शुरू कहाँ से किया था, तो डांडी मत टिक कर देना ये बोल के कि डांडी मार्च था। डांडी मार्च इसलिए था क्योंकि it was a march up to कहाँ तक, डांडी तक, इसलिए उसको क्या नाम दिया था, डांडी मार्च। लेकिन शुरू कहाँ से हुआ था, जहां गांधी जी रहते थे, ठीक है। तो कहाँ पे, साबरमती आश्रम से क्या हुआ था, डांडी मार्च शुरू किया गया था। कोई कंफ्यूजन नहीं ना बिल्कुल भी हमारे प्यारे बच्चों, आप लोग तो सारी चीजें पढ़ के आते हो, आपको तो बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगा। I hope मेरे पहले आप लोग आंसर बता पा रहे होंगे, ठीक है। Which industrialist attacked colonial control over Indian economy and supported civil disobedience movement? तो वो कौन से इंडस्ट्रियलिस्ट थे जिन्होंने क्या किया, कॉलोनियल कंट्रोल को अटैक करते हुए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को क्या किया था, सपोर्ट किया था। तो ऐसे दो लोग थे, हमने बात की थी बिजनेसमैन इंडस्ट्रियलिस्ट की सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, अलग से ही पैराग्राफ था, ठीक है, कि इन्होंने बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली जो है वो हमारे मूवमेंट्स को क्या किया था, सपोर्ट किया था, ठीक है। ये लोग बहुत अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे थे क्योंकि ये चाहते थे कि कहीं ना कहीं मार्केट जो है इससे क्या होगा, उसकी आज़ादी हमें मिलेगी, है ना, मार्केट की आज़ादी जो है वो हमको मिलेगी। तो कौन लोग थे, दो लोग थे, एक तो जीडी बिरला जी और एक पुरुषोत्तम दास ठाकुर जी, ठीक है। तो यहाँ पर नाम किसका हमको दिख रहा है, पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास। लेकिन यदि कहीं भी आपको नाम जीडी बिरला देखने को मिलता है तो कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पे तो मैम ने पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास बनाया बताया था, यहाँ पे तो अब ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो दोनों नाम है, इधर आपको ये भी नाम आ सकता है या फिर जीडी बिरला भी आ सकता है, तो कंफ्यूज मत होना, दोनों इज द राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट, What do you mean by term begar? बेगार क्या होता है? ठीक है, बच्चे ये टर्म बॉयकॉट, पिकेटिंग, बेगार में थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं। बेगार जो है इट इज क्या भैया, मतलब विलेजेस में क्या होता था ना, विलेजेस में लेबरर्स को बहुत ज़्यादा फोर्स किया गया था काम करने के लिए इवन विदाउट पेमेंट। उस काम के लिए उनको क्या दिया जाता था, पेमेंट नहीं दिया जाता था, उसको हम क्या कहते थे, बेगार कहते थे। उनको इस नाम से किया जाता था कि कंट्रीब्यूट करना है काम में तो पैसा नहीं मिलेगा, क्योंकि आप तो क्या कर रहे हो, एक कंट्रीब्यूशन दे रहे हो अपना, है ना। तो बेगार जो है वही टर्म होता है। देख लेते हैं हम कौन से ऑप्शन में है। An act to prevent plantation workers to leave the, uh, to leave the tea gardens without permission. तो ये वाला तो कौन सा था, इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट, ठीक है। तो इसके लिए भी कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना, इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट था ये। Um, प्लांटेशन की जब हमने बात की थी, स्वराज इन प्लांटेशन, है ना, उस समय पे जो है वो हमने इस चीज़ को देखा था। तो इसके ऊपर भी आपको क्या आ जाता है, क्वेश्चन आ सकता है कि इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट का मतलब क्या था, क्यों किया गया था। तो this will be the right answer for that. The first recruitment of soldiers in rural areas during World War One. तो इसका तो कोई टर्म ऐसे कुछ दिया नहीं है, तो बेगार से ये रिलेटेड होगा नहीं, ये बात भी ध्यान रखना। Labour that villages are forced to contribute without any payment, एकदम बिल्कुल सही आंसर है ये, अभी मैंने आपको समझाया था। Refusal to deal and associated with people और participate in activities as a form of protest. नहीं, इसको कहीं ना कहीं आप रॉलेट एक्ट का तरीके से समझ सकते हो, क्योंकि रॉलेट एक्ट में ऐसे ही हुआ था ना कि उन्होंने बोल दिया था कि आप कहीं पे भी क्या होगी, गैदरिंग नहीं होगी, मास गैदरिंग नहीं कर सकते आप लोग, पॉलिटिकल एसोसिएशंस नहीं बना सकते, अगर हुआ तो फिर क्या कर लेंगे, अरेस्ट कर लेंगे even without trial for 2 years, आपको क्या कर दिया जाएगा, जेल में बंद कर दिया जाएगा। तो अभी तो हमको किससे मतलब है, बेगार से मतलब है, लेकिन तीनों ऑप्शन मैंने आपको बता दिए, ठीक है। Next answer is right. Next question, which party did not boycott council elections held in the year 1921? तो 1921 में कौन सी पार्टी थी जिसने काउंसिल इलेक्शन को जो है वो नहीं छोड़ा था? तो हम जब बात कर रहे थे, अ, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की, तब हमने देखा था कि बहुत सारे लोगों ने स्कूल छोड़ दिए थे, कॉलेजेस छोड़ दिए थे, प्रोफेसर्स आ गए थे, काउंसिल इलेक्शन को क्या कर दिया था, बॉयकॉट कर दिया था। लेकिन वहाँ पर हमने क्या किया था, एक पार्टी का नाम पड़ा था जिसने काउंसिल इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया था, बॉयकॉट नहीं किया था, वो थी मद्रास की जस्टिस पार्टी। अच्छा मैम क्यों, इसका रीज़न भी आप बता दो। तो इसका रीज़न ये है कि वहाँ पर क्या था, ब्राह्मण्स और नॉन ब्राह्मण्स का जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा चलता है उधर की साइड में, ठीक है। तो जो ब्राह्मण्स लोग थे ना वो बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग थे, ठीक है। मतलब उनको ऐसा लगता था कि जो भी सारी नॉन ब्राह्मण्स को ऐसा लगता था कि जो भी सारी गवर्नमेंट जॉब्स है वो सारे किसके उप-, किसके पास चले जाते हैं, ब्राह्मण लोगों के पास में, और नॉन ब्राह्मण लोगों को कुछ भी नहीं मिलता, ठीक है। फिर मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड शेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया था किसमें, 1919 में, तो उससे इनको थोड़ा सा मौका मिला था कि क्या कर सके, ये इलेक्शन लड़ सके। तो इन्होंने ऐसा सोचा कि इलेक्शन का मौका मिला है हमको तो फिर हम छोड़े क्यों, तो हमको करना चाहिए। और इवन ये लोग जीत भी गए थे और 13 साल तक जो है ये इनकी पार्टी ने क्या किया था, रूल किया था, मतलब रूल इनका जो है रूलिंग पार्टी ये वाली थी, तो नॉन ब्राह्मण्स की। तो इसलिए आप इसको, इस चीज़ को याद भी रख सकते हो। इससे रिलेटेड वैसे तो क्या पता क्वेश्चन नहीं आना चाहिए क्योंकि आपके बुक में एज सच नहीं दिया हुआ है, लेकिन फिर भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो Justice Party is the right answer, ठीक। नेक्स्ट, क्योंकि अगर MCQs समझने हैं ना, MCQs टिक भी अगर करने हैं तो उसके आसपास का सारा कुछ पता होना चाहिए, नहीं तो ऐसे रैंडम सोचते रहेंगे कि नहीं इसको टिक कर देते हैं तो फिर कंसेप्ट जो है वो क्लियर नहीं होगा। भले बुक में नहीं हो या कहीं पे नहीं हो, लेकिन पता होना चाहिए कि जस्टिस पार्टी ने क्यों नहीं किया, क्यों, क्या क्या कारण था, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे स्वराज पार्टी और जस्टिस पार्टी, अगर कहीं पर स्वराज पार्टी दिख गई तो उसको टिक कर दोगे, ठीक। Next question number 31, why did General Dyer order to open fire on a peaceful demonstration at Jallianwala Bagh, choose from the given option. हमने पढ़ा था कि जलियांवाला बाग जो है वो बहुत भयंकर तरीके से मैसेकर था रॉलेट एक्ट के बाद में, उसके बाद ही जो है वो गांधी जी ने मास स्ट्रगल की तैयारी की थी, ठीक है। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है वो ले, लेकर आना चाहते थे। तो रॉलेट एक्ट में ऐसा था कि मतलब आप गैदर नहीं हो सकते, लेकिन यहाँ पर गैदरिंग जो है वो देखने को मिली थी। बैसाखी फेयर के कारण भी गैदरिंग थी और कुछ लोग जो है वो आ, कुछ लोग एसोसिएशन भी जो है वो करने आए थे। दो लोग अरेस्ट हो गए थे, उन दो लोग का कौन अरेस्ट हुए थे उनका नाम मुझे नीचे लिख पर लिख के बताना कमेंट्स में, क्योंकि अभी शायद इसके थोड़ी देर पहले ही क्वेश्चन भी हमने किया है, याद होगा आपको, मैंने नाम बताया था आपको, इवन एमसीक्यू में उनका नाम भी आया है, अगर याद है तो बिल्कुल कमेंट में लिख कर बताओ। तो उसके लिए भी थोड़ी सी गैदरिंग वहाँ पर हुई थी, लेकिन क्या हुआ, मार्शल लॉ इम्पोज हो गया अचानक से और जनरल डायर को कमांड दे, दे दी गई। तो जनरल डायर कहाँ पे पहुंच गए, जलियांवाला बाग में। उन्होंने सारे पॉइंट्स को, एग्जिट पॉइंट्स को क्या कर दिया, ब्लॉक, और क्या कर दी, ओपन फायरिंग जो है वो चला दी। अब उसके पीछे का रीजन जब जनरल डायर से बाद में पूछा गया तो जनरल डायर ने बताया इवन कि वो लोगों के अंदर एक मॉरल इफेक्ट जो है वो डालना चाहते थे, एक भय वाली चीज़ जो है वो लोगों के अंदर पैदा करना चाहते थे कि हमने जब मार्शल लॉ इम्पोज कर रखा है, रॉलेट एक्ट इम्पोज कर रखा है, उसके बाद भी आप लोग गैदरिंग कर रहे हो, मतलब आपके अंदर डर नहीं है। तो डर बनाने के लिए उन्होंने ये चीज़ जो है वो की थी। तो हम देख लेते हैं ऑप्शन में कहीं पे दिख रहा है क्या, he wanted to show his power, खुद की पर्सनल पावर तो वो नहीं बताना चाहते थे, ऐसा कुछ उन्होंने बोला नहीं। Firing was ordered because he was unruly crowd, because it was an unruly crowd, नहीं अभी नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा रेलेवेंट नहीं लग रहा। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं, फिर उसके बाद आखिरी में चूज कर लेंगे कि क्या ज़्यादा क्या है, अच्छा ऑप्शन है। Because his object as he declared later was to produce a moral effect, to create fear in the minds of satyagrahis. बिल्कुल सही, अभी तो हमने यही बात की थी।
तो ऑप्शन अगर कहीं पे रिलेवेंट भी लगे ना ऊपर ऊपर, तो वो ऐसे देखते से टिक मत कर देना, सारे ऑप्शन जो है वो पढ़ा करो। मैंने आपको पूरे एमसीक्यू में इसी तरीके से बताया कि पूरे ऑप्शंस पढ़ती हूँ, आंसर्स छोड़ती नहीं हूँ, क्योंकि हो सकता है कि अपने को जो सही लग रहा है और उसके नीचे वाला मान लो सही निकल जाए और ज़्यादा रिलेवेंट निकल जाए, ठीक है। He ordered fire because he noticed a sudden unrest in the crowd. एक सडन अनरेस्ट था, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो है ये वाला ऑप्शन बहुत ज़्यादा रिलेवेंट है और ऐसा ही था, उन्होंने बोला भी था। आंसर देख लेते हैं, answer C is right. Next 32, which of the following was Mahatma Gandhi's novel method of fighting against British? तो महात्मा गांधी की नोवेल मेथड कौन सी थी ब्रिटिशर्स से लड़ने की? सत्य, धर्म, अहिंसा। ठीक है, देखते हैं कहीं पे दिख रहा है क्या हमको। He used violent method of stone pelting, भाटे फेंक फेंक के मारते थे क्या? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। This is very opposite to what Gandhi ji preferred. He used arson to bomb to bum down governance offices, government offices, नहीं बिल्कुल भी नहीं, वो तो बिल्कुल ही नहीं करते थे भैया। और इवन जहाँ पर माराकूटी हुई भी मूवमेंट के बाद में, तो उन्होंने पूरे के पूरे मूवमेंट्स रोक दिए, क्योंकि वो बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि ऐसी कोई सी चीज़ हो। He fought with the principle of an eye for an eye, क्या मतलब, मतलब अगर तुम मुझे घूरोगे तो मैं भी तुम्हें घूरूंगा, मतलब ऐसा वाला एक कहावत है, ऐसा इसे घूरने वाले में कुछ नहीं होगा, लेकिन एक कहावत है कि तुमने अगर मुझे कुछ किया, जैसा तुम मेरे साथ करोगे वैसा मैं तुम्हारे साथ करूंगा, ऐसा। तो ये इसलिए ऐसा कुछ किया क्या उन्होंने? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। He practice the peaceful demonstration, satyagraha and non violence. बिल्कुल सही बात है। क्या पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन वो प्रैक्टिस करते थे, सत्याग्रह और नॉन वायलेंट के अंदर बहुत ज़्यादा, नॉन वायलेंस के अंदर बहुत ज़्यादा मानते थे। तो ये जो है वो उनका, उनके प्रिंसिपल्स थे, ठीक है, ब्रिटिशर्स से लड़ने के। Where did brutal Jallianwala massacre take place? Jallianwala Bagh का मैसेकेयर कहाँ पे हुआ था? अमृतसर में हुआ था, मेरठ में हुआ था, लाहौर में हुआ था, लखनऊ में हुआ था। अरे जलियांवाला बाग का मैसेकेयर तो अमृतसर में हुआ था भाई, ये तो सबको पता होगा। इवन चैप्टर नहीं भी पढ़ो, कंसेप्ट वीडियो नहीं भी देखो, तो भी आंसर तो आपको पता होना चाहिए। कहाँ पे हुआ था? अमृतसर में जलियांवाला बाग मैसेकेयर हुआ था। वहीं पे बैसाखी का फेयर भी जो है वो लोग देखने आए थे। Next 34, what does satyagraha mean? Choose one from the following option. Satyagraha का मतलब क्या होता है? सत्याग्रह का मतलब सत्य को लेकर चलना आगे, है ना, और सत्य को समझना, सत्य से ही सारी चीजें करना। यदि आप जो है वो इनजस्टिस के अगेंस्ट जो है वो लड़ रहे हो, आपको जस्टिस चाहिए और आप सही तरीके से जो है वो सामने वाले को, आ, एहसास दिलाना चाहते हो कि नहीं आप गलत हो, तो आपको वॉयलेंस का रूप जो है वो बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। आपको नॉन वॉयलेंस से चीज़ें करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि सत्याग्रह का मतलब यही होता है कि सामने वाले को ट्रूथ एक्सेप्ट करने के लिए फोर्स मत करो, ऐसी चीज़ें करो जिससे कि क्या हो, सामने वाले को खुद से ही अपने आप में गिल्ट होने लगे कि अरे यार मैं जो कर रहा हूँ इनके साथ क्या कर रहा हूँ, गलत कर रहा हूँ। So this is the real meaning of satyagraha.
Satyagraha means use of physical force, यहीं से ऑप्शन को कैंसिल कर दो, फिजिकल फोर्स तो बिल्कुल भी यूज नहीं करते हैं। Satyagraha does not inflict pain, it is a non violent method of fighting against oppression, बिल्कुल सही बात है। इन्फ्लिक्ट पेन मतलब क्या, किसी को दर्द देना, कॉज, इन्फ्लिक्ट इज कॉज, है ना, तो मतलब किसी को दर्द देना, तो दर्द नहीं देना, यहाँ पे दर्द देना इन्फ्लिक्ट पेन का मतलब होता है, यहाँ पे नॉट लिखा है यानी कि क्या, किसी को दर्द नहीं देना। और किस तरीके से लड़ाई करना, नॉन वायलेंट, अहिंसा से जो है उससे लड़ना, और जो भी वो ऑपरेशन हमारे ऊपर कर रहा है, हमसे लड़ रहा है, मार रहा है, दंगे कर रहा है, सारी चीज़ें कर रहा है, उसको बिल्कुल अहिंसा से क्या करो, उसके अगेंस्ट लड़ो। तो this is the I feel कि मोस्ट रिलेवेंट ऑप्शन है, लेकिन हम जो है वो हमेशा की तरह सारे ऑप्शन पढ़ेंगे, उसके बाद में टिक करेंगे। Satyagraha means passive resistance and a weapon of weak, क्या ये वीक का वेपन है, जो कमजोर लोग होते हैं वो, क्योंकि यूजुअली जब किसी के अंदर एग्रेशन भर जाता है तो वो कहता है कि नहीं, अगर हम पावरफुल है तो हमको एग्रेशन दिखाना चाहिए, हमको सामने वाले को बताना चाहिए कि हमारे अंदर भी दम है। और ये नॉन वायलेंट अहिंसा ये तो सब किसकी कहने की बात है, जो कमज़ोर होता है ना वो इनकी आड़ में ऐसे बोलता है कि क्या है, नॉन वायलेंट से लड़ो, ऐसे लोग बोलते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इवन अपने आप के एग्रेशन को रोकना और सामने वाले के अंदर रियलाइज करवाना कि वो गलत है is the most powerful thing that one can do, क्योंकि वो चीज़ हमेशा इंटेलेक्चुअल से आती है, हाथ पैर तो गधे घोड़े भी चला लेते हैं, ठीक है। तो इससे आप समझ लो, ठीक है, अगर आपके मन में भी दिमाग में ये चीज़ आती हो तो यहीं से जो है वो बिल्कुल उसको निकाल देना। Satyagraha was a racist method of mass agitation, बिल्कुल भी नहीं। Satyagraha is completely a method that does not inflict pain and it is non-violent method of fighting against oppression. ठीक है, आंसर सही है क्या? बिल्कुल सही है। Next, what was the purpose of imposing the Rowlatt Act? Rowlatt Act क्यों इम्पोज किया गया था? रॉलेट एक्ट इसलिए इम्पोज किया गया था तो क्योंकि ब्रिटिशर्स को ऐसा लग रहा था कि ये लोग तो बहुत ज़्यादा गैदरिंग वगैरह करने लगे हैं और अब क्या करो, ऐसा एक्ट निकालो जिसमें कि क्या हो, ये गैदरिंग ना कर पाए कहीं पे, पॉलिटिकल एसोसिएशंस ना बना पाए, और अगर कहीं पर बनाते हुए दिखते हैं तो इनको जेल में डाल दो और ट्रायल पे भी मत रखो, दो साल के लिए जेल की सजा दो। ऐसा किसने बोला? ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सोचा। रॉलेट एक्ट भी इसीलिए उन्होंने क्या किया था, इम्पोज किया था। देख लेते हैं मोस्ट रिलेवेंट आंसर कौन सा है। The Rowlatt Act forbade the Indians to qualify for administrative services, बिल्कुल भी नहीं। Rowlatt Act had denied Indians to right to political participation, क्या वो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन से मना करते थे? नहीं, उनको एसोसिएशन से प्रॉब्लम था। The Rowlatt Act imposed additional taxes on Indians who were Who were already groaning under the burden of taxes, नहीं, इसमें टैक्सेस की कोई बात नहीं हुई थी। The Rowlatt Act authorized the government to imprison any person without trial and conviction in court of law. बिल्कुल सही जवाब है। This is the most relevant answer. Answer देख लेते हैं। हाँ जी बिल्कुल सही है। हाँ तो भैया ये वाले चैप्टर के लिए हम इतने ही एमसीक्यू करेंगे, और भी जैसे कि समय मिलता है यदि अच्छे से, वैसे तो इसके अंदर मैंने आपको सारे ऑप्शंस के साथ में बहुत सारी कहानियां आसपास की बता दी है, इवन दूसरे ऑप्शन से भी क्या क्वेश्चन बन सकता है ये भी बता दिया है, तो बहुत सारी चीज़ें आपकी कवर हो जाएंगी। लेकिन ये जो है अभी ये सारे MCQs है इसे ट्रायल की आप लोगों को कंसेप्ट समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। हम लोग रियल MCQs तब करेंगे जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करेंगे, क्योंकि दैट इज द रियल मैदान वहाँ पे, ठीक है। तो अभी फटाफट से हमारा सिलेबस जो है वो अच्छी तरीके से कंप्लीट हो जाए, उसके बाद हम लोग फटाफट क्या किस पे आ जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे आ जाएंगे। आपको वीडियोस अगर नहीं मिलते हैं तो बिल्कुल आप Magnet Brains की वेबसाइट पे जाओ, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं, कोई पैकेज खरीदने की जरूरत नहीं, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। कोई सी भी क्लास पे क्लिक करो और बिल्कुल आप सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वॉच कर सकते हो। This is Riya here, आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको मेरे वीडियोस जो है वो मिल जाएंगे सारे। इस तरीके से आपको इंटरफेस दिखेगा, अच्छे से बढ़िया मजे से घर पे बैठ के अच्छे से पढ़ाई करना, बस पढ़ाई पे अच्छे से ध्यान देना। और फ्राइडे सैटरडे संडे जो है वो हमारा सारा NTSE का सिलेबस के जो वीडियोस है वो आएंगे, आते हैं। 10 बजे साइंस, 1 बजे मैथ्स, 4 बजे मैथ और 7 बजे Social Science. इस बार तो आपके पास में बहुत सारे वीडियोस जो है वो आपको मिल जाएंगे ये वाले हफ्ते, तो अच्छे से बिल्कुल पढ़ाई करके रखना। एक हफ्ते से दूसरा हफ्ता नहीं होना चाहिए कि आपको एक ही चीज़ बार बार करनी पड़े। Revision is must. Chapter complete करने के बाद में ऐसा नहीं कि आप छोड़ दिया, आप भूल गए। आज चैप्टर कंप्लीट करा है तो कल अगर सब, सबसे पहले सुबह उठ रहे हो तो पहले कल का पढ़ा हुआ रिवाइज करो, ठीक है। कंसिस्टेंसी इज द की। शुरुआत में बढ़िया मजे से 3-4 चैप्टर अच्छे से कर लिए, अब भूल गए कि नहीं करना, मज़ा नहीं आ रहा, तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना। This is a very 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 big opportunity standing in front of you. बहुत अच्छे से पढ़ाई करना, अच्छे सारी वीडियोस को समझो, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। मैथ sat दोनों Stage 1 Stage 2 दोनों कवर करेंगे हम। पहले Stage 1 की तैयारी कर लें अभी, उसके बाद में यदि सब कुछ अच्छा लगता है तो बिल्कुल लाइक कीजिएगा, आखिरी में लाइक कीजिएगा, अच्छा लगे उसके बाद, नहीं तो मत कीजिएगा। सब्सक्राइब कीजिएगा यदि आपको कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिस नहीं करने, आप चाहते हो कि Magnet Brains से आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे से हो रही है तो बिल्कुल आप क्या करें, अच्छे से करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने भाई बहनों के साथ कि आपको लगता है उनको ntse के बारे में नहीं पता, उनको प्रिपरेशन करनी चाहिए या चैप्टर नहीं समझ में आ रहा था। अगर आपको लग रहा है कि अच्छे से समझ में आ रहा है, MCQs आपको मिल रहे हैं, तो आप बिल्कुल शेयर कीजिए, बहुत बहुत सारा लोगों तक पहुँचाइए। मिलते हैं अगले चैप्टर में।